Hello everyone, welcome to our channel. Guys, आज के वीडियो में आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ मैं। इस वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे Hindi और English के बारे में। दोनों सब्जेक्ट गाइस लगभग एक जैसे ही होती है। दोनों में ग्रामर होता है, दोनों में आपका स्टोरी पोर्शन होता है, पोएम पोर्शन होता है, अनसीन पैसेजेस होती है। लगभग दोनों में चीज़ें सेम है। लैंग्वेज के पेपर है गाइस, ये लैंग्वेज वाले सब्जेक्ट है। तो कैसे हम अभी जो टाइम बचा है इसमें अच्छे से अच्छे से तरीके से English को प्रिपेयर करें और Hindi को प्रिपेयर करें ताकि हम बहुत अच्छे नंबर लेके आए हमारे board exam में। तो वही स्ट्रेटजी को, वही बेस्ट स्ट्रेटजी को आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ गाइस। अगर मैं आपको गारंटी देता हूँ, इसको अगर फॉलो करते हैं, अगर पूरी ईमानदारी से फॉलो करते हैं तो आपके बहुत अच्छे नंबर आएंगे। अगर आपका कुछ भी रिवीजन या कुछ भी चीज़ अभी भी नहीं हुई ना, अगर इसको आप पूरे दिल से फॉलो करते हो ना, तो आपकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाने वाली है बहुत कम से कम टाइम में। पर जो मैं चीज़ें आपको इस वीडियो में बताऊंगा उसको आपको करनी पड़ेगी। इसको आप स्किप करोगे गाइस तो आप कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है। चाहे मेरी स्ट्रेटजी हो या किसी और की भी, जब तक आप उसको यूज़ नहीं कर पाओगे गाइस तब तक आपके लिए कुछ भी बेनिफिट नहीं करेगी वो। इससे पहले मैंने chemistry पे स्ट्रेटजी, जो chemistry की स्ट्रेटजी होती है, दो महीने में कैसे हम पढ़ के chemistry, किस तरह से chemistry पढ़े, इस पे वीडियो डाली है। अगर ये वाली वीडियो नहीं देखी है तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, ठीक है, तो इसको देख लेना। इसके अलावा मैंने PHYSICS पे भी वीडियो बना चुका हूँ, इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, तो इसको भी जा करके देख लेना। और इसके साथ साथ मैंने दो महीने में, अभी जो दो महीने का टाइम बचा है, स्ट्रेटजी बनाने के पहले गाइज मैंने पहले ये बताया था, आपको सच्चाई दिखाई थी कि आपके पास अभी कितना टाइम बचा हो। लोगों से आप सभी को लग रहा होगा कि दो महीने बचे हैं, दो महीने बचे, पर इस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि दो महीने नहीं है आपके पास, ठीक है। तो इस वीडियो को अच्छे से आपको एक और बार बोलता हूँ, इस वीडियो को जाके देख लेना, नीचे आपको लिंक मिलेगी सारे वीडियोस की, ठीक है। तो एक बार लिंक पे जा क्लिक करके सारे वीडियोस को देख लेना ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए, आपके पास कितना टाइम बचा है और आप कित-, कैसे तरह से अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हो इतने कम से कम टाइम में। मैंने आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। अगर गाइस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करना और अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर से शेयर करना। तो सबसे पहले तो आपको एक चीज़ बताऊँ तो यार, जो Hindi और English ये जो दो सब्जेक्ट है, ये बाकी सब्जेक्ट की तरह बिल्कुल नहीं है। बाकी सब्जेक्ट्स में अगर PHYSICS की मैं बात करूँ तो वहाँ पे फार्मूला है, आप फार्मूले इसको याद कर सकते हो। अगर फार्मूला याद है तो आप न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हो। Chemistry में जो रिएक्शन है आप रिएक्शन समझ सकते हो, उसको याद कर सकते हो। पर ये जो सब्जेक्ट है ना गाइस, इसमें एक तो चैप्टर्स बहुत सारे रहते हैं, इसमें ग्रामर सेक्शन रहता है, इसमें अनसीन पैसेजेस आते हैं आपको, इसमें और आर्टिकल्स, नोट्स वगैरह जितने सारे आपके चैप्टर, उससे बेस्ड क्वेश्चन आंसर, बहुत सारी चीज़ें आती है। तो PHYSICS और chemistry की तरह ये सब्जेक्ट बिल्कुल नहीं है। अगर आप इसको लाइटली लेते हो तो ये सब्जेक्ट आपका रिजल्ट पूरी तरह से ख़राब कर सकता है। तो इन दोनों सब्जेक्ट को आपको लाइटली बिल्कुल नहीं लेना है। English और Hindi के अलावा कई लोगों का संस्कृत होगा, आप किसी भी बोर्ड से होगा, इस कोई भी आपका सब्जेक्ट हो, लैंग्वेज के सब्जेक्ट को लाइटली बिल्कुल नहीं लेना है, क्योंकि ये लैंग्वेज के जो सब्जेक्ट है ऑलमोस्ट हर जगह हंड्रेड नंबर का ही पेपर होता है। लैंग्वेज से रिलेटेड ना कोई प्रैक्टिकल्स होते हैं, ना कोई आपको अदर नंबर आपको ऐड किए जाते हैं लैंग्वेज वाले पेपर में। तो लैंग्वेज के पेपर के लिए आपको बहुत अच्छे से तैयारी करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप लैंग्वेज की अच्छे से तैयारी नहीं करते तो सौ नंबर का पेपर गाइस अगर बिगड़ा तो पूरा रिजल्ट ख़राब कर सकता है। तो इसको लेके सीरियस हो जाओ और लैंग्वेज पे अच्छी तरह से ध्यान दो। English और Hindi में गाइस दो चीज़ जो बहुत ज़्यादा मैटर करती है वो उसमें से पहली चीज़ है गाइस स्पीड और दूसरी है आपकी हैंड राइटिंग। स्पीड और हैंड राइटिंग होना इन दोनों सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप बहुत लंबा पेपर आता है गाइस, सौ नंबर का पेपर आता है, अगर आपकी स्पीड अच्छी नहीं है तो कई बच्चों का पेपर तक छूट जाता है। उन्हें भले ही पूरा आता है पर उनकी स्पीड नहीं रहती तो पेपर छोड़ के आ जाते हैं यार, रोते रहते फिर एग्जाम सेंटर के बाद। ये चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये आपके काम में आने वाली है, इसको ध्यान देके ज़रूर से समझ लो। दूसरी है हैंड राइटिंग। इस वाले जो सब्जेक्ट है इनमें अगर आपने नीट एंड क्लीन नहीं लिखा, भले ही सब कुछ सही हो, अगर कीड़े मकोड़े लिख के आ गए ना गाइस तो इन्विजिलेटर काट देता है, वो भी पेपर चेक करते करते थक जाते हैं और उनकी भी जो कैपेसिटी रहती है उसके बाहर चीज़ें चली जाती है, तो कीड़े मकोड़े दिखे तो वो काट डालते हैं वो चीज़ों को, भले ही आपने कितना सही ना लिखा हो, ठीक है। तो हैंड राइटिंग और स्पीड पे अच्छा खासा ध्यान देना है। तो अभी बात करते हैं कि स्ट्रेटेजी क्या है। तो स्ट्रेटेजी है, सबसे पहले आपको एक पेपर लेना है, एक प्लेन पेपर लेना है, ब्लैंक वाला खाली पेपर, और उसमें आपकी जो भी सब्जेक्ट है, Hindi हो या English हो, दोनों सब्जेक्ट का कंबाइन बता रहा हूँ, दोनों सब्जेक्ट का आपको अलग अलग करना पड़ेगा। एक पेपर पे Hindi, एक पेपर पे English. दोनों पेपर पे सबसे पहले आपको क्या लिखना है, आपके जितने सारे चैप्टर्स हैं, जो भी चैप्टर्स हैं आपके जितने भी, उन सारे चैप्टर्स का नाम लिखने है कि नंबर वन मेरा ये चैप्टर, नंबर टू ये, सारे चैप्टर्स के नाम लिखना है। पहले चैप्टर्स का बता रहा हूँ, स्टोरी और पोएम का, फिर उसके बाद मैं ग्रामर सेक्शन पे जाऊँगा और फिर उसके बाद अनसीन पैसेज वगैरह सारी चीज़। और अगर MP BOARD वाले हो गाइस तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि एंड में MP BOARD वाले बच्चों के लिए बहुत अच्छे सजेशंस देने वाला हूँ मैं, क्योंकि मैं खुद MP BOARD से था और मैं जानता हूँ MP BOARD में किस तरह के पेपर आते हैं, ठीक है। तो आपको पहले क्या करना है बताया, आपको सारे चैप्टर्स के नाम लिख लेना है। स्टोरीज़ है गाइस, चैप्टर है, फॉर एग्जांपल MP BOARD वाले की बात करो तो पहले चैप्टर आपका इन्वोकेशन है, विद द डायमंड नेकलेस, ऐसे करके सारे चैप्टर्स के नाम लिख लेना है। भले आपको आते हो या ना आते हो वो अलग मैटर था। पहले आपको क्या करना है, पूरे चैप्टर्स के नाम बस लिखना है, फिर उसमें से उन चैप्टर्स को क्रॉस कर देना है जो आपको आते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर दस है, उसमें से दस में से तीन भी आते हैं ना, तो तीन जो है उनको क्रॉस कर दो, और जो बचे हुए सात चैप्टर्स है उन पर ध्यान देना है। अब वो सात चैप्टर्स को कैसे प्रिपेयर करना है इतने टाइम में, तो आपको क्या करना है, आप किसी भी बोर्ड से हो, MP BOARD से हो, यूपी बोर्ड से हो, सीबीएसई से, हर किसी बोर्ड के यूट्यूब पे लेक्चर्स अवेलेबल है, ठीक है। हर कोई भी बोर्ड हो, आप बस चैप्टर का नाम डालो, आपको पूरी समरी देखने मिल जाएगी। फॉर एग्जांपल कोई भी चैप्टर का नाम डाल दो, the diamond necklace summary, Hindi summary, तो आपके पास पूरी समरी निकल के आ जाएंगी। बहुत अच्छे अच्छे यूट्यूबर्स ने एक्सप्लेन की हुई है गाइस, आपको किसी ना किसी की तो समझ में आएगी, उसको एक बार सुन लो, ज़्यादा थोड़ी स्पीड बढ़ा के सुन लो, ज़्यादा से ज़्यादा क्या लगेगा, पाँच से दस मिनट लगेगा। तो ये पाँच से दस मिनट आपको दे देना है, उस उस चैप्टर को समझ लेना है। यार यहाँ पे अगर आप क्वेश्चन आंसर याद करने बैठोगे तो कितना टाइम लगेगा, कितने सारे क्वेश्चन आंसर है, फिर ग्रामर है। तो यहाँ पे अगर आपको चीज़ों को समझना ही पड़ेगा, अगर चीज़ों को नहीं समझते हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा Hindi और English में अच्छा स्कोर करना, और ये आपके रिजल्ट को बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर सकता है। तो इसको लेके थोड़ा सीरियस हो जाओ और सारे चैप्टर्स को अच्छी तरह से समझ लो। मैं बार बार यही बोलता हूँ कि Hindi और English को अगर समझना है तो गाइस सबसे बेस्ट टाइम होता है मॉर्निंग का और नाइट का। सुबह उठते हो पूरा माइंड अच्छी तरह फ्रेश रहता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता गाइस, ठीक है। पहले चैप्टर्स का बता रहा हूँ तो चैप्टर के बारे में बात करूँगा।
कोई एक चैप्टर उठा लेना है कि आज मैं कोई वाला चैप्टर करना है, मैं यूट्यूब पे डालूंगा, उसकी बस सुनना है गाइस, पूरी ध्यान से सारी चीज़ों को भूल के उसको सुनना है। उस चैप्टर को सुन लो, बहुत ईजी है गाइस, चैप्टर समझना बहुत ईजी है। एक पिक्चर देख के आते हो, फिर आपको बोल, कोई बोलेगा कि भाई हीरो का कैरेक्टर कैरेक्टर मुझे बता दो कि हीरो की क्या क्या स्पेशलिटी है, तो आप बता सकते हो ना कि इस, उसने इसका ऐसा ऐसा किया, उसका नेचर ऐसा वगैरह। बहुत ईजी होता है। एक स्टोरी की तरह, एक पिक्चर की तरह उसको माइंड में मेमोराइज करके उसकी इमेज क्रिएट करके समझोगे, बहुत ईजीली आप समझ पाओगे। बस थोड़ा सा फोकस और कंसंट्रेशन की ज़रूरत है, बहुत ईजीली हो जाती है। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है गाइस, क्योंकि दो सब्जेक्ट बड़े सब्जेक्ट को कवर कर रहा हूँ, इसलिए तो एंड तक ज़रूर देखो इसको। मॉर्निंग और नाइट में सुबह उठो, एक English का चैप्टर पढ़ लो। अगर आपको Hindi समरी वगैरह है आपके पास तो डाउन उसको अच्छे से देख लो, या यूट्यूब पे आपका चैप्टर का नाम डालो, उसकी समरी आ जाएगी, उसको समझ लो, ठीक है। और नाइट के टाइम एक चैप्टर उठा लो। फॉर एग्जांपल सुबह English कर लो, शाम को Hindi कर लो, सोने से पहले। सोते टाइम भी गाइस आराम से एक चैप्टर हो जाता है। उसके, उससे क्या होगा, आपको नींद भी अच्छी आ जाएगी, मतलब माइंड फ्रेश हो जाता है स्टोरी वगैरह पढ़ने के बाद, ठीक है। तो इस तरह से आपको करना है चैप्टर्स का। अब हम मूव ऑन करते हैं। फॉर एग्जांपल पहले आपको चैप्टर्स कंप्लीट करना है, ठीक है। पहले आपको जितने चैप्टर्स हैं, क्योंकि ग्रामर पोर्शन ये आप कहीं ना कहीं कैसे भी जुगाड़ करके कर सकते हो। ऐसे राइटिंग, लेटर राइटिंग, ये सारी चीज़ें क्या है, ये आप मन से कर सकते हो। पर अगर आपको चैप्टर का कुछ नहीं पता, फॉर एग्जांपल चैप्टर में कौन कौन है आपको यही नहीं पता, तो आप उसमें मन से नहीं लिख सकते ना, समझो मेरी बात को। अगर आपको ऐसे दे दिया योर फेवरेट गेम, तो उस पर आप कुछ ना कुछ तो लिख ही लोगे, पर आपको एक चैप्टर दिया है उसके बारे में आप कुछ भी नहीं जानते हो और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे तो आप उसको कैसे सॉल्व करोगे। तो चैप्टर्स पे पहले आपको फोकस करना है। जितने सारे चैप्टर्स हैं पहले आपको जो बोला पूरे पेपर्स में लिख लो और ट्राई करो एक दिन में एक Hindi का चैप्टर और एक English का चैप्टर कवर करने की, और जैसे जैसे कवर होते जाते हैं उनको क्रॉस करो। जैसे चैप्टर होता है उसके क्वेश्चंस एक बार देख लिया करो कि कौन कौन से क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चंस देखने के बाद बस देख लो कि क्या मैं इसका आंसर लिख पाता हूँ, लिख सकता हूँ, या फिर मुझे इससे रिलेटेड कुछ पता है, पता है तो ठीक है, उसको क्रॉस कर दो। आंसर लिखने की कोई ज़रूरत नहीं गाइस, उसके बाद देख लो कि ये क्वेश्चन है मुझे आ सकता है, बस ठीक है। फिर उसके बाद हम मूव ऑन करते हैं ग्रामर पे। तो ग्रामर कैसे करना है, जैसे ही आपके चैप्टर सारे खत्म हो जाते हैं फिर आपको जाना है ग्रामर सेक्शन पे। ग्रामर सेक्शन को गाइस टॉपिक में कवर करने की कोशिश करो। एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन टॉपिक को कवर करने की कोशिश करो। जैसे कि आज डे वन है, मेरे सारे चैप्टर्स हो चुके हैं, अब मैं ग्रामर पे मूव ऑन कर रहा हूँ। तो ग्रामर में मैं क्या करूँगा, आज मैंने एक्टिव पैसिव वॉइस और नरेशन उठा लिया, तो मैं आज एक्टिव पैसिव वॉइस को कर लूँगा और उसके साथ नरेशन कर लूँगा। इस तरह से आपके जितने भी टॉपिक्स दिए हैं ग्रामर में उसको आपको डिवाइड करते जाना है और एक दिन में दो या तीन टॉपिक को करके जाना है। ग्रामर ज़्यादा नंबर का नहीं पूछा जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से दस नंबर का पूछा जाएगा। और बाकी फिर अगर पाँच से दस नंबर को अगर आपने छोड़ भी दिया ना गाइस, तो नब्बे नंबर का पेपर बचा हो, इस पर ज़्यादा ध्यान दो, ठीक है। ग्रामर नहीं बनती तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर नहीं ही बन रहा है, बिल्कुल नहीं बन रहा है तो छोड़ दो उसको, ठीक है।
ज़्यादा नंबर नहीं है आपके, पर जो ज़्यादा नंबर कैरी कर रहे हो उन चीज़ों पे ध्यान दो। चैप्टर्स और अनसीन पैसेज, लेटर, ऐसे इन सब चीज़ों पे ध्यान दो। फिर उसके बाद बात करते हैं लेटर, ऐसे, आर्टिकल और नोट की, नोटिस की। तो इनको कैसे करना है, इनका बस आपको क्या करना है, फॉर्मेट समझ लेना है। फॉर एग्जांपल लेटर कैसे लिखते हैं, तो लेटर में आपको क्या समझना है, टू फॉर प्रिंसिपल को लिखना है, टू द प्रिंसिपल, फिर आपकी क्लास स्कूल, फिर उसके बाद जो फॉर्मेट बोल रहा हूँ कैसे लिखा जाता है, जो फॉर्मेट की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे जो आप फॉर्मेट लिखते हैं ना, ऐसे दो तीन लाइन, फिर उसके बाद बॉडी, फिर इधर दो तीन लाइन, तो जो ये फॉर्मेट है इसको समझ लो बस कि फॉर्मल लेटर आया तो कैसा लिखना है, इनफॉर्मल प्रिंसिपल को लिखना है तो कैसे लिखना है। फॉर एग्जांपल आया कि प्रिंसिपल को लेटर लिख दो, लीव लेटर लिख के दिखा दो, तो आपको कैसे लिखना है, बस यही याद करना है, टू द प्रिंसिपल। बस अगर एक लेटर का क्वेश्चन ले लो, बस एक क्वेश्चन ले लो कि ये आपको इसको लेटर लिखना है, वो क्वेश्चन देख लिया आपने, एक पेपर लो, उस पर बस फॉर्मेट लिखने की कोशिश करो, क्योंकि बॉडी जो होती है लेटर की, जो आप मेन बहुत सारा बहुत सारा जो लिखते हो ऐसे बीच में, वो कोई भी लिख सकता है कि आपको क्यों लीव चाहिए, मुझे बाहर जाना है, मेरी तबीयत ख़राब है, ये कोई भी लिख सकता है, पर मेन चीज़ होती है फॉर्मेट। तो बस इसको समझ गए ना तो बॉडी जो लिखते हो ये बहुत ईजी होता है। तो फॉर्मेट को समझ लो और बार बार उसी की प्रैक्टिस करो। एक क्वेश्चन उठा लो, फॉर एग्जाम्पल देख लिया आपने कि कोई Hindi में, Hindi की बात करूँ, Hindi का अगर कोई पत्र देख लिया आपने कि Hindi में ये पत्र है, बस देख लो अपने पत्र को कैसे लिखना है, बस उसकी चार ऊपर की बॉडी लिख लिए और इधर थोड़ी सी जगह छोड़ दी है जो फॉर्मेट ऊपर का, नीचे का फॉर्मेट लिख लिए, इसके लिए जगह छोड़ दो, क्योंकि ये कुछ भी कोई भी लिख सकता है, अरे बहुत ईजी होता है, ठीक है। वही बात करूँ ऐसे की, तो ऐसे अगर आपको आ गया कोरोना वायरस, कोरोना वायरस पे गाइस आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि ऐसे आ सकता है, उसको ज़रूर से प्रिपेयर कर लेना, क्योंकि कोरोना वायरस रिसेंट का टॉपिक है, कोविड नाइन्टीन, इस पर ऐसे प्रिपेयर कर लेना, या कुछ कुछ टॉपिक कोरोना वायरस पे आया तो कोरोना वायरस से रिलेटेड कुछ पाँच पॉइंट तो दिमाग में आ ही जाएगा ना गाइस कम से कम, तो उन पॉइंट्स को लिखने की कोशिश करो कि कोरोना वायरस के आने के कारण हमारे देश को क्या क्या हानि हुई, कैसे लोगों, कई लोग मरे, ये सारी चीज़ें आपको याद कर लेना। बस फॉर्मेट को समझो, बाकी सारी चीज़ें आप ईजीली कोई भी लिख सकता है गाइस, इतना दिमाग हर किसी का काम करता है। तो जो फॉर्मेट है उसको समझ लो, बाकी सारी चीज़ें आप कर सकते हो, मुझे भी भरोसा है आप पे। अब दूसरी, अब आता है हमारा लास्ट टॉपिक जो कि अनसीन पैसेज। अनसीन पैसेज की गाइस प्रैक्टिस ही करना पड़ेगा। कहीं से भी नेट पे हज़ारों अनसीन पैसेज मिल जाएगी आपको, कोई सा भी जाके आप जो भी बोर्ड से हो उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में देख लो किस टाइप का अनसीन पैसेज आते हैं और उन्हीं को प्रैक्टिस कर लो, उन्हीं के आंसर निकालने की कोशिश कर लो। क्योंकि अनसीन पैसेज के गाइस अगर आप आंसर नहीं निकाल पाते हो तो बहुत ज़्यादा टाइम खा सकता है आपके पेपर में, और ये आपके लिए अच्छी बात नहीं है। जितना टाइम आप अनसीन पैसेज पे ख़राब करोगे उतना ही आपके लिए ख़राब है। तो अनसीन पैसेज को भी प्रैक्टिस आपके लिए करना है। देख लो गाइस कितना सारा होता है Hindi और English, और कई बच्चे बहुत लाइटली लेते हैं तो इन सब्जेक्ट को, तो ऐसी गलती आपको नहीं करना है। अब बात करते हैं MP BOARD वाले बच्चों के लिए, जैसे बोला था कुछ सजेशन दूंगा मैं, तो आपको एक ही सजेशन देता हूँ हर बार, इस बार भी वही दूंगा कि आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है। कई बार गाइस MP BOARD में अनसीन पैसेज, अनसीन पैसेज जो होता है, अनसीन पैसेज तक वैसा का वैसा रिपीट आया है पिछले साल से, यानी इनके पास नया अनसीन पैसेज तक नहीं होता देने के लिए, उसी को रिपीट करते रहते हैं बार बार। तो ऐसा कई बार हुआ है MP BOARD में। और क्वेश्चन आंसर तो बहुत, ग्रामर पार्ट सब कुछ रिपीट होता रहता है गाइस। मैंने आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो बनाई है गाइस। इसमें आपको मैंने पिछले 10 साल के जो क्वेश्चन पेपर है उनसे चैप्टर वाइज क्वेश्चंस निकाल के विद आंसर प्रोवाइड किए हैं। तो इस वाले वीडियो को ज़रूर से देख लो गाइस। आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इसको नीचे आपको लिंक मिलेंगी study material video link description में, तो उसको क्लिक करके इस वाले वीडियो को ज़रूर देख लेना। क्या पता इस वीडियो के कारण आपके अच्छे से अच्छे नंबर आ जाए, तो प्लीज़ करके इसको जाके देख लेना। अगर कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दो। अगर मुझसे कुछ क्वेरी है, कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो ये मेरा नंबर है, यहाँ पे कांटेक्ट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। या फिर आपको मेरा स्टडी मटेरियल कुछ परचेस करना है तो यहाँ पे आप मुझे कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हो। अगर वीडियो पसंद आए हो तो गाइस प्लीज़ लाइक करना, अपने दोस्तों में ज़रूर से शेयर कर देना। Thank you for watching the video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।